सिर्फ एक है। क्या कभी ऐसी आंख नहीं देखी जो प्यार से भरी हो? हम कैसे जान लेते हैं कि इस आंख में प्यार है? वैसे ही जब हमारी चेतना जाग जाती है, हम समझ जाते हैं कि माहौल की आंख में आज क्या है। हमको कैसे पता चलता है कि इस इंसान की जुबान मीठी है? क ख ग में तो कोई मीठापन नहीं होता, हमारी भावना में होता है। पर हम कहते हैं कि यह इंसान मीठा बोलता है, क्यों और कैसे? वैसे ही जब हम कुदरत में रहना शुरू कर देते हैं तो हम जान जाते हैं कि हमारी आज की जिंदगी की ज़रूरत क्या है और हमारा जीना सहज और सरल हो जाता है। हमने सभी ने आज फोन का उपयोग किया है, पर फोन काम कैसे करता है हम नहीं जानते। वैसे ही हम सब जिंदगी को जी रहे हैं। जिंदगी का ढांचा कैसे काम करता है हमको नहीं पता। फोन किस पदार्थ से बनता है हमको समझ है, पर आवाज कैसे दूर तक चली जाती है कोई समझ नहीं, बस एक रहस्य है। हमारा ध्यान भी उस तरफ नहीं जाता। फोन हाथ में आते ही बस उसका उपयोग करना सीख लेते हैं और फोन के साथ हमारी इतनी ही यात्रा है। बिल्कुल वैसे ही हमारा संबंध जिंदगी से है। भावना, सोच, कामना, कर्म कैसे पांच तत्व को पदार्थ बना देते हैं, हमको कोई समझ नहीं। ये जो पदार्थ है, जब ये अलग किस्म के पदार्थ के साथ एक होता है तो रासायनिक तत्व में तब्दीली आती है। वैसे ही जब भावना किसी फूल को देखती है तो हमारी चेतना का फूल के लिए जाग जाना हमारी भावना को कैसे कामना बना देता है, और इस कामना का करंट जब हमारी हमारे कण के साथ टकराता है तो होश का एक तार जागृत होता है, जिसको हम सोच कहते हैं। वो कैसे एक्टिव होना शुरू होती है कि जिस्म के तल पर आके सोच क्रिया बन जाती है, क्या कभी देखा है? फोन हो या इंसानी जिस्म, कोई भी फर्क नहीं, एक जैसा ही पदार्थ है, एक जैसा ही ढांचा है। दोनों का क्रियाशील होना भी एक जैसा ही है, क्योंकि हम सब के ढांचे के लिए भी कानून एक है।
जिंदगी को कहीं से भी स्पर्श करें, जब उसको गौर से देखेंगे तो सिर्फ एक एहसास दिखाई देगा कि सब कुछ कैसे एक जैसा ही है। रूप, रंग, आकार लाखों होने के बाद भी एक सा ही दिखाई देंगे। यह बात इतनी रहस्यमयी और अनूठी है कि इसको कहना ही असमर्थ है। इसका एहसास होना भी एक हैरानी है, जिसमें निरालापन और भी लाजवाब है। जब हम ऐसे किसी भी अनुभव के गवाह बनते हैं, तब भरोसा खुदा पर गहरा बनता है और प्यार जिंदगी पर गहरा हो जाता है। फिर जिंदगी किसी की भी हो, बस अपनी ही महसूस होती है, क्योंकि अब हम जानते हैं कि हम सब एक ही हैं।